हाय बच्चों, welcome to paper hacker YouTube channel. आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं भारत की सैन्य व्यवस्था, BA part one semester two का सैन्य व्यवस्था जो है, third number question, BA part one semester two का सैन्य व्यवस्था, BA part one semester two का जो है, BA part one semester two का क्या पढ़ेंगे हम लोग? सैन्य व्यवस्था। सैन्य व्यवस्था सब्जेक्ट क्या है? सैन्य व्यवस्था। सब्जेक्ट सैन्य व्यवस्था, BA part one semester two का सैन्य व्यवस्था का third number question. Third number question क्या कह रहा है बच्चों, देखिए यहाँ स्टूडेंट, सिकंदर और पोरस के मध्य 326 ईसा पूर्व में लड़े गए झेलम के संग्राम। सिकंदर और पोरस के मध्य कौन सी नदी के तट पर युद्ध लड़े गए थे? कौन सी नदी के तट पर युद्ध लड़े गए थे? देखिए यहाँ, झेलम नदी के तट पर युद्ध लड़े गए थे। झेलम नदी के तट पर युद्ध लड़े गए थे कि संग्राम का वर्णन करना है हम लोग को, तथा युद्ध में पोरस की पराजय के कारणों का विश्लेषण करना है। युद्ध में पोरस की पराजय के कारणों का विश्लेषण करना है। और झेलम नदी के तट पर जो युद्ध हुआ था 326 ईसा पूर्व में, किसके किसके बीच? सिकंदर और पोरस के बीच। सिकंदर और पोरस के मध्य युद्ध हुआ था। किसके किसके मध्य हुआ था? सिकंदर और पोरस के मध्य। अथवा में दिया हुआ है झेलम या हाइडेस्पीज। झेलम को किस युद्ध के नाम से जानते हैं? हाइडेस्पीज का युद्ध। झेलम नदी का जो युद्ध हुआ था इसे किस युद्ध के नाम से जानते हैं? हाइडेस्पीज का युद्ध। झेलम नदी का जो 326 ईसा पूर्व में लड़े गए संग्राम का सचित्र वर्णन कर की जा किए जिए, चित्र के साथ वर्णन करना है। इस युद्ध में क्या शिक्षाएं मिलती हैं, इस युद्ध से क्या शिक्षाएं मिलती हैं। उत्तर यहाँ से स्टार्ट होता है, देखिए क्या बोलता है, तुलनात्मक सैन्य शक्ति, तुलनात्मक सैन्य शक्ति थी। पोरस और सिकंदर की सैन्य संख्या के विषय में, पोरस और सिकंदर की सैन्य संख्या के विषय में हम लोग कह सकते हैं विद्वान एकमत नहीं है। सभी विद्वान एकमत नहीं है, कुछ विद्वान कुछ कहते हैं, कुछ विद्वान कुछ कहते हैं, अपने कथानुसार सभी जो है विद्वता अपनी बताते हैं, अपने।
पॉइंट बोलते हैं। फिर भी एरियन और सर डब्ल्यू टाउन के अनुमान, एरियन और सर डब्ल्यू टाउन के अनुमान के अधिक तर्क संगत जो है प्रतीत हुए हैं। क्या संदर्भ प्रतीत हुए हैं? एरियन के अनुसार, एरियन के अनुसार क्या प्रतीत हुए हैं बच्चों? पोरस की कुल सैन्य शक्ति के अंतर्गत लगभग, पोरस की सैन्य शक्ति के अंतर्गत क्या हुए थे? चार हजार अश्वरोही। कितने अश्वरोही थे? चार हजार, अड़तीस हजार पैदल सैनिक, अड़तीस हजार पैदल सैनिक हुआ करते थे। तीन सौ रथ और दो सौ हाथी थे, तीन सौ रथ थे और दो सौ हाथी थे। ठीक है, इनकी तुलना में सिकंदर के अश्वारोहियों की, इनकी तुलना में सिकंदर के अश्वारोहियों की जो है संख्या पाँच हजार थी। सिकंदर के अश्वारोहियों की संख्या कितनी थी? पाँच हजार थी। किंतु उनकी सेना में हाथी पोरस की सेना से कम ही थे। हाथी क्या थी? पोरस की सेना से कम ही थी। सिकंदर के अश्वारोही, सिकंदर के अश्वारोही जो थे, सिकंदर के अश्वारोही क्या थे? सिकंदर के अश्वारोही जो थे वो क्या थे? कहाँ थे हम? किंतु उनकी सेना में हाथी पोरस की सेना से कम थी। पोरस की सेना से कम थी हाथी। किसके सेना में? सिकंदर की सेना में। सिकंदर के अश्वारोही कवच युक्त धनुर्धारी थे, कवच युक्त कवच कुंडल पहन के और धनुर्धारी भी थे। और उसे पैदल सैनिक कवच युक्त होने के साथ साथ इक्कीस फीट लंबा भाला तथा एक बड़ी ढाल रखते थे। कितने फीट लंबा भाला रखते थे? इक्कीस फीट लंबा भाला रखते थे और कवच युक्त के साथ साथ इक्कीस फीट लंबा भाला तथा एक बड़ी ढाल रखते थे। जबकि पोरस के अश्वारोही कवच विहीन थे। पोरस के अश्वारोही क्या थे? कवच विहीन थे। इस प्रकार, इस प्रकार हम कह सकते हैं सिकंदर सैन्य संख्या की दृष्टि से पोरस की तुलना में भले ही निर्बल रहा हो, सिकंदर सैन्य व्यवस्था की दृष्टि में पोरस की सेना से भले ही जो है निर्बल रहा हो, कमजोर रहा हो। निर्बल का मतलब क्या होता है बच्चों? देखिए यहाँ स्टूडेंट, देखिए बेटा, निर्बल की मतलब क्या होगा? निर्बल की मतलब कमजोर, निर्बल का मतलब कमजोर। इस प्रकार सिकंदर सैन्य संख्या की दृष्टि से पोरस की तुलना में भले ही निर्बल रहा हो, किंतु गुण, गुण की दृष्टि से श्रेष्ठता की स्थिति में था। किंतु गुण की दृष्टि से क्या था? श्रेष्ठता की स्थिति में। संग्राम का प्रथम चरण, संग्राम का प्रथम चरण क्या था? झेलम नदी को पार करके सिकंदर अपनी अश्वारोही सेना, झेलम नदी को पार करके सिकंदर अपनी अश्वारोही सेना जो है क्या किया? अश्व वाली सेना, अश्व घोड़ा प्रधान जो था अश्व सेना को पैदल सेना के आगे करके पोरस के पड़ाव की ओर चल पड़ा। पोरस के जहां पड़ाव था वहां चल पड़ा। देखिए स्टोरी जैसा समझ जाना है, कोई दिक्कत नहीं होगा, अपने मन से आप लोग लिख लीजिएगा। उधर जैसे ही पोरस को, पोरस को जैसे ही सिकंदर द्वारा नदी पार करने की सूचना मिली, क्या मिली? पोरस को जैसे ही सूचना मिली कि सिकंदर जो है झेलम नदी पार कर चुका है, तो पोरस ने क्या किया बच्चों? देखिए यहाँ।
उसे वस्तु स्थिति से अवगत होने तथा शत्रु को मार भगाने के लिए अपने बेटे को 2000 अश्वारोही एवं 120 रथों के साथ साथ भेज दिया। पोरस 2000 अश्वारोही और 120 रथों के साथ उसे भेज दिया, क्योंकि क्रेटेरस, क्योंकि क्रेटेरस जो था, क्रेटेरस क्या था, क्योंकि क्रेटेरस जो था के नियंत्रण में यूनानी सेना को अपने सामने स्थित देख सिकंदर की बहुत ही थोड़ी सेना द्वारा ही नदी पार करने की आशा की थी। सिकंदर की बहुत ही थोड़ी सेना द्वारा ही नदी पार करने की आशा की गई थी, परंतु उसे अपने अनुमान पर तब अविश्वास हुआ, परंतु बट उसे अपने अनुमान पर अविश्वास तब हुआ जब सिकंदर जो है ने तीव्र आक्रमण में उसके बेटे को 400 सैनिकों के साथ साथ मौत के घाट उतार दिया। उसे आक्रमण का अंदाज कब हुआ? जब ने सिकंदर ने तीव्र आक्रमण, बहुत ही तीक्ष्ण आक्रमण करके उसके बेटे को 400 सैनिकों को मौत के घाट उतरवा दिया, उतार दिया। प्रारंभ में जो है, प्रारंभ में स्टार्टिंग में सिकंदर राजकुमार पोरस, सिकंदर जो है राजकुमार पोरस की टुकड़ी को भारतीय सेना का अग्रिम गार्ड समझता रहा। भारतीय सेना की टुकड़ी को अग्रिम गार्ड समझता रहा, इसलिए उसने वास्तविक स्थिति से अवगत होने के लिए हल्की अश्वारोही टुकड़ी आगे भेजी। वास्तविक सेना की आ... <coughs> क्या समझता था, इसलिए जो है उसने वास्तविक स्थिति अवगत होने के लिए हल्की अश्वारोही टुकड़ी को आगे भेज दिया। किंतु जब बट जब उसे पता चला कि यह पोरस की मुख्य सेना के अतिरिक्त एक छोटी सी सेना है, तो उसने इसे संपूर्ण वेग से कुचलने में देर न की, पूरे तेज से उसको कुचल दिया। वर्षा के कारण उत्पन्न कीचड़ फिसलन में भारतीय रथ व धनुष निष्क्रिय प्रमाणित हुए। भारतीय रथ व धनुष जो है निष्क्रिय प्रमाणित हो गए। ठीक है बच्चों, समझ में आ रहा होगा आप लोग को। सिकंदर की योजना क्या थी? देखिए सिकंदर की योजना क्या थी, विश्व विजेता सिकंदर की योजना क्या थी? पोरस की व्यूह रचना और विशाल सेना के सबसे आगे हाथियों को देखकर वास्तविक विस्मित होकर सिकंदर ने यह कहा। पोरस की व्यूह रचना, पोरस की जो है व्यूह रचना जो थी सेना की, और विशाल सेना को सबसे आगे हाथियों को देखा तो देखकर विक-, विस्मित होकर सिकंदर ने क्या कहा, मैं अपने साहस के समक्ष अंततः एक खतरा, वो बहुत साहसी था तो साहस के समक्ष क्या बोला कि एक डेंजरस पॉइंट जो है देखता हूँ, एक खतरा देखता हूँ। अब मेरा संघर्ष जंगली जानवरों और असाधारण जीवन के व्यक्तियों से पड़ा है।
क्या बोला है देखिए यहाँ, जंगली जानवरों और असाधारण जीवन के व्यक्तियों से पड़ा है। किसके लिए बोला है? पोरस की सेना के लिए, पोरस के लिए। परिणाम स्वरूप सिकंदर ने अपने घोड़ों के हाथियों के मुकाबले अशक्त पाकर तथा उसकी अश्वारोही सेना की तुलना में श्रेष्ठ समझकर पोरस पर सामने का हमला न करने का निर्णय, पोरस पर सामने से अटैक नहीं करने का क्या किया, निर्णय लिया उसने। ठीक है, गतिशीलता में विश्वास पर कर सिकंदर अपनी अश्वारोही सेना द्वारा पोरस के बाएं भाग की अश्वारोही सेना को नष्ट करने के बाद इस भाग की अश्वारोही सेना को नष्ट कर देने की योजना बनाई। इस अश्वारोही सेना को नष्ट कर देने की क्या बनाई, योजना बनाई। इसके साथ ही उसने अपनी पैदल सेना को पोरस की मुख्य सेना की ओर तिरछे आक्रमण के लिए धीरे धीरे आगे बढ़ाने का निश्चय किया। धीरे धीरे क्या किया, आगे बढ़ाने का निश्चय किया। अपनी अश्वारोही सेना की टुकड़ी, अपनी अश्वारोही सेना की टुकड़ी जो है कोपनस के सेनापतित्व में शत्रु की दृष्टि से बचाकर उसके दाएं बाजू के चक्कर काट कर अनुकूल समय पाकर पोरस पर पीछे से भी आक्रमण करने की योजना बनाई। पोरस पर क्या किया, पीछे से भी आक्रमण करने का योजना बनाया। उधर क्रेटरस को, उधर क्रेटरस को जो है क्या किया, क्रेटरस को क्या किया, देखिए यहाँ, उधर क्रेटरस को कहाँ थे हम लोग बच्चों, देखिए यहाँ, उधर क्रेटरस को पोरस के पीछे से भी आक्रमण करने की योजना बने। उधर क्रेटरस को पहले से नदी पार कर उपयुक्त समय पाकर शत्रु सेना पर पृष्ठ आक्रमण की योजना संभवतः इसलिए बनाई गई थी ताकि उसकी पैदल सेना को आगे बढ़ते देख पृष्ठ आक्रमण के भय से पोरस अपनी सेना और पैदल सेना को उसकी पूर्व स्थितियों से हटा ना सके। देखिए यहाँ क्या कह रहा है, पीछे से भी आक्रमण करने की योजना बनाया था, परंतु क्रेटरस को पहले नदी पार कर उपयुक्त समय पाकर शत्रु सेना पर पृष्ठ आक्रमण करने का योजना बनाया। इसलिए बनाई गई स्थिति ताकि उसकी पैदल सेना को आगे बढ़ते देख पृष्ठ आक्रमण के भय से पोरस अपने गज और पैदल सेना को उसकी पूर्व स्थितियों से हटा सके, यह देखा था। ठीक है, झेलम संग्राम का जो है, झेलम संग्राम का अब हम लोग देखेंगे तथ्य। झेलम संग्राम का 326 ईसा पूर्व में क्या हुआ था, सचित्र वर्णन दर्शाया गया है ना। देखिए यहाँ झेलम संग्राम का 326 ईसा पूर्व में क्या किया, प्रथम संग्राम यही हुआ, सिकंदर की सेना ये रही, सिकंदर की ये सेना है। ठीक है, कोइनस की अश्वारोही सेना यहाँ थी, कोनस की अश्वारोही सेना यहाँ थी, रथ यहाँ पर थे। ठीक है, हाथी गजो अश्वारोही यहाँ पर थे, पोरस की सेना यहाँ थी, सिकंदर की सेना यहाँ थी, सिकंदर की सेना और पोरस की सेना यहाँ थी। ठीक है, और झेलम नदी ये हुआ, झेलम नदी ये हुआ, सिकंदर का नदी पार करना, सिकंदर जो है यहाँ से नदी पार करके और यहाँ पहुंचा। ठीक है, ऐसे नदी को पार कर गए यहाँ से सिकंदर। रथ यहाँ पर हुआ करते थे, रथ यहाँ पर थे और पैदल सेना यहाँ पर थी। पैदल सेना कहाँ थी, यहाँ पर थी। देखिए यहाँ।
पैदल सेना यहाँ पर थी, ठीक है। पैदल सेना पोरस की सेना यहाँ थी। प्रथम संग्राम ये हुआ, सिकंदर की सेना यहाँ थी, कोनस की सेना का बढ़ाव इधर से हुआ, रथ यहाँ पर हुआ करते, हाथी यहाँ थे, पैदल सेना यहाँ पर थी, अश्वारोही यहाँ पर थे। क्रेटरस का आक्रमण जो हुआ यहाँ से हुआ। और कैसे सिकंदर जो है झेलम नदी को पार किया, यहाँ से ऐसे पार करके यहाँ पहुंच गया, ठीक है बच्चों। देखिए आगे जो है पोरस का शिविर जो था वो यहाँ पर था, पोरस का जो शिविर था वो यहाँ पर था। चित्र जो है झेलम का संग्राम 326 ईसा पूर्व यही चित्र हुआ। समझ गए बच्चों आप लोग, देख लीजिए। पैदल सेना ये, हाथी ये, पोरस की सेना यहाँ, सिकंदर की झेलम नदी पार यहाँ से योजना बनी और यहाँ पार कर लिया। सिकंदर का नदी पार करना यहीं से प्रारंभ हुआ। शिविर यहाँ पर थे उसके बना हुआ था, ठीक है। आगे देखिए, चित्र तो देख लिए हम लोग, अब आगे देखते हैं क्या है। पोरस की व्यूह रचना, पोरस की व्यूह रचना क्या थी। सिकंदर प्रथम प्रारंभ में ही पोरस को चकमा देने की नीति अपना रहा था। सिकंदर जो है प्रारंभ में ही पोरस को जो है चकमा देने की नीति अपना रहा था, ठीक है। और वह रचनाबद्ध होने से पूर्व ही उस पर आक्रमण कर देना चाहता। रचनाबद्ध मतलब एक क्रमबद्ध तरीके से आक्रमण होने से पूर्व ही उस पर आक्रमण कर देना चाहता था। कौन? पोरस। दूसरी ओर पोरस जो है अपने पुत्र की मृत्यु का दुखद समाचार पाकर थोड़ी ही सेना क्रेटरस के मुकाबले में छोड़ बड़ी तेजी के साथ सिकंदर का सामना करने बढ़ा और हमला करने से पूर्व वह करी के मैदान में जो है रचनाबद्ध हो गया। उसी के मैदान में, करी के मैदान में रचनाबद्ध हो गया। अपनी व्यूह रचना में उसने सबसे आगे हाथियों को खड़ा किया। व्यूह रचना में सबसे आगे किसको खड़ा किया? हाथियों को खड़ा किया और उसके पीछे पैदल सेना, उसके पीछे हाथियों के पीछे पैदल सेना तथा दोनों बाजुओं पर रथ, दोनों बाजुओं पर रथ तथा अश्वारोही को क्रमशः आगे पीछे खड़ा कर जो है वह सिकंदर के आक्रमण की प्रतीक्षा करने लगा। सिकंदर के अटैक की जो है वेट करने लगा। सिकंदर द्वारा हमला, सिकंदर द्वारा कौन सा हमला किया? सिकंदर द्वारा हमला। योजना अनुसार सिकंदर ने पोरस के बाएं बाजू पर बड़ा तेज हमला कर दिया। सिकंदर ने बाएं बाजू पर बड़ा तेज हमला कर दिया और उसकी आशा के अनुकूल जैसे ही दाएं बाजू से अश्वारोही सेना और बाएं बाजू से सहायतार्थ दाएं बाजू से थोड़ा सा ही हटी, कोपनस ने पृष्ठ आक्रमण कर दिया। पोरस द्वारा, पोरस द्वारा अपने व्यूह रचना में बाजुओं पर आगे की ओर रखे भारी रथ, बाजुओं पर आगे की ओर रखे थे भारी रथ। वर्षा के कारण उत्पन्न कीचड़, वर्षा भी हो रही थी उसी में, उसमें कीचड़ उत्पन्न हो गया था, धंसकर गतिहीन हो गए।
रथ आगे नहीं बढ़ा, वर्षा के कीचड़ में धंस गया, ठीक है। उधर सिकंदर के पैदल सैनिकों ने लंबे भालों से अनेक हाथी सवारों को, उधर सिकंदर की सेना जो थी, पैदल सेना जो थी, हाथियों की सेना पर भालों से जो है मार गिराया और उसके अश्वारोही धनुधारियों ने हाथियों के सूंड और आंख पर निशाना बनाया। हाथियों के सूंड और आंख पर क्या किए, निशाना बना दिए, ठीक है। समझ में आ रहा बच्चों आप लोग को? कहाँ थे हम, देखिए यहाँ सैनिकों ने लंबे भालों से अनेक हाथी सवारों पर मार गिरा और उसके अश्वारोही धनुधारियों ने हाथियों के सूंड और आंख को निशाना बना शुरू कर दिया। घायल पोरस जो था, क्या किया ने, हाथियों ने शत्रु और मित्र की पहचान किए बिना ही अपनी जान बचाने के लिए अपने ही सैनिकों को कुचलना प्रारंभ कर दिया। अपने सैनिकों को क्या किया, कुचलना प्रारंभ कर दिया। कौन? पोरस। देखिए यहाँ, अतः पोरस की सेना, अतः पोरस की सेना जो थी वो क्या की, पोरस की सेना जो है, सॉरी, पोरस की सेना जो है घबराहट और अस्त व्यस्त होना स्वाभाविक हो गया। घबराहट और अस्त व्यस्त, जब ऐसे अटैक किया सिकंदर तो पोरस की सेना क्या हुई, घबरा गई और अस्त व्यस्त होने लगी। हारे हुए अश्वारोही सैनिकों ने अपनी सेना को अंदर की ओर पीछे हटाना प्रारंभ किया। हारे हुए सैनिकों, अश्वारोही सैनिकों ने जो है पीछे की ओर हटना प्रारंभ किया। अपनी अश्वारोही और पैदल सेना को सिकंदर, अश्वारोही और पैदल सेना को सिकंदर की सेना के मुकाबले बार बार एकत्र करने के उसके प्रयास शत्रु के तीव्र आक्रमण के समक्ष निष्फल रहे। उधर आक्रमण की अंतिम व्यवस्था में क्रेटरस ने भी नदी पार करके पोरस की सेना पर पीछे से आक्रमण कर उसे नष्ट करना और भागी हुई शत्रु सेना का पीछा करना प्रारंभ कर दिया। कौन? सिकंदर। भले ही पोरस, सिकंदर की सेना ने, भले ही पोरस भारतीय राजाओं, भले ही पोरस जो था वो भारतीय राजाओं, पोरस जो था भारतीय राजाओं की पोरस ने संघर्ष से मकदूनिया वालों की लड़ाकू भावना को तोड़ दिया था और उन्हें भारत में बढ़ने को विचार को त्यागने के लिए विवश कर दिया था पोरस ने, लेकिन सिकंदर से पार नहीं पाए। झेलम के इस युद्ध में हताहतों की संख्या आदि के संबंध में विभिन्न मत हैं, विभिन्न मत भी आ गए उसमें। एरियन के अनुसार, किसके अनुसार? एरियन के अनुसार। देखिए यहाँ एरियन के अनुसार भारतीय मृतकों की संख्या में 2000 पैदल सैनिक, 3000 अश्वारोहियों और उनके सभी रथ भी नष्ट हो गए और सभी हाथी सिकंदर के कब्जे में आ गए थे। इस युद्ध में पोरस के दो पुत्र और एक नाती तथा 80 पैदल सैनिक, 230 अश्वारोही मरे। ठीक है, डीबी डोरस का अनुमान अधिक सही प्रतीत होता है, अधिक सही प्रतीत होता है। क्या प्रतीत होता है? 2000 सैनिक मरे, 9000 बंदी बनाए गए और 80 हाथी यूनानी कब्जे में जो है आ गए, जबकि यूनानियों की मृतकों की संख्या दो सौ बासठ अश्वारोही और 700 पैदल सैनिकों की थी। समीक्षा क्या कहता है? समीक्षा फर्स्ट देखते हैं। समीक्षा, भारतीय इतिहास का यह संग्राम सबसे पहला संग्राम है जिसका व्यवस्थित विवरण मिलता है। यह पहला संग्राम ऐसा है, पहली लड़ाई ऐसी है जिसका व्यवस्थित वर्णन मिला हुआ है। यह बात दूसरी है कि यूनानी इतिहासकारों द्वारा लिखा होने के कारण यह निष्पक्ष नहीं कहा जा सकता। यूनानी इतिहासकारों द्वारा लिखा हो जाने के कारण यह स्पष्ट निष्पक्ष नहीं कहा जा सकता है कि क्या निष्पक्ष नहीं कहा जा सकता है। देखिए यहाँ कि राजनीतिक फूट को दूषित प्रभाव स्पष्टता सामने आ गए। राजनीतिक फूट के दूषित प्रभाव स्पष्टता सामने आ गए। थर्ड, यूनानियों की श्रेष्ठता का पूरा पता चला। भारतीय घुड़सवार सेना का स्तर यूनानी सेना से गिरा हुआ था। भारतीय घुड़सवार सेना का स्तर जो था यूनानी सेना से गिरा हुआ था। यूनान के मध्य एशिया होते हुए अपनी लंबी विजय यात्रा में यूनानियों ने इसे क्षेत्र के श्रेष्ठ घोड़े को प्राप्त कर लिए थे। अपनी विजय की लंबी यात्रा में यूनानियों ने इसे श्रेष्ठ घोड़े को प्राप्त कर लिया था। सिकंदर द्वारा चुपचाप झेलम पार करने से युद्ध में आश्चर्य तथा धोखे का पता चला है। इससे भारतीय पक्ष की देखभाल की क्षमता की कमी पर भी प्रकाश पड़ता है। यूनानियों पर निगाह रखने के लिए और बढ़िया ढंग क्यों नहीं अपनाए गए, जबकि पुरु को पता था कि सिकंदर पोरस को शीघ्रता आसपास से झेलम पार करने का प्रयास जरूर करेगा। शीघ्रता से पुरुष, पोरस को जो पता था कि सिकंदर जो है झेलम नदी पार करने का प्रयास करेगा, तो वो जो है चुपचाप क्यों बैठे थे और उसको जो है क्यों बढ़िया ढंग से क्यों नहीं अपनाए अपनी रणनीति। भारतीय में यूनानियों की अपेक्षा लचक और गतिशीलता कम थी। भारत में यूनानियों की अपेक्षा लचक और गतिशीलता कम थी। अचूक बाण वर्षा करने वाली सेना के सबसे आगे हाथियों को खड़ा करना सबसे खतरनाक सिद्ध हुआ। अचूक बाण वर्षा जब चल रही थी तो सेना के जो है संगठित हाथी जो थे वो सबसे आगे खड़े थे, यही जो है सबसे खतरनाक साबित हुआ, इसमें बता रहा है ये। फिर भी अंत यह समझ लेना चाहिए कि छोटे राज्य का राजा पुरु ही एक ऐसा व्यक्ति था, छोटे राज्य का राजा पोरस ही ऐसा एक व्यक्ति था जिसने सिकंदर का दृढ़ विरोध किया था और कोई विरोध नहीं किया था। पोरस ही ऐसा था जो सिकंदर की दृढ़ता तरीके से, साहसिक तरीके से विरोध किया। वह विरोध उसने उस सिकंदर का किया था जो अपने, जो अपने क्या, जो अपने समय की सारी शक्तियों का, यहाँ तक कि उस समय शक्तिशाली यूरा ईरानियों का राज्य का सफाया करता चलाया था। इससे पुरु के साहस और दृढ़ता का पता चलता है। बहुत ही साहसी थे पोरस। पोरस जो थे बहुत ही साहसी थे। कोई भी ईरानियों को इतना पराजित किया सिकंदर, लेकिन पोरस की सेना और पोरस ने दृढ़ता से उसका सामना किया और साहसिक तरीके से सामना किया। नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे बच्चों आगे का क्वेश्चन हम। Thanks for watching, thanks for Bareilly. Video अच्छा लगे लाइक एंड सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिएगा। Thanks for watching.